Welcome back guys, हमारे पीछे पड़ा हुआ है स्किबिडी टॉयलेट और मुझे इससे बचकर निकलना होगा। यह टनल पूरा का पूरा भूल भुलैया जैसा है, कौन सा रास्ता कहाँ जाता है मैं तो सिर्फ एक ही जगह निकल जाता हूँ और जहाँ भी देखता हूँ वहाँ मुझे स्किबिडी टॉयलेट ही नज़र आता है। जितना जल्दी हो सके मुझे यहाँ से निकलना होगा। और मैंने थोड़ा सा यहाँ पर माइन कार्ट का सहारा लिया है क्योंकि माइन कार्ट मुझे काफ़ी दूर लेके आएगा। लेकिन वेट, यहाँ पर तो आगे लावा है और ट्रैक टूटा हुआ है, क्या हम लोग जंप कर सकते हैं क्या? हमारे टीम का एक मेंबर ट्राई करने वाला है और जैसे ही जंप किया ये तो लावा के अंदर गिर गया। मैं समझ गया यहाँ से जंप करना नामुमकिन है और इस तरफ से दो दो स्किबिडी टॉयलेट आ रहा है तो हमें इस तरफ निकलना चाहिए। फटाफट से कोई ना कोई रास्ता हमें मिल ही जाएगा। इस तरफ चलते हैं। अब हम लोगों को हर एक स्टेप अच्छी तरीके से लेना होगा क्योंकि किसी भी तरफ से स्किबिडी टॉयलेट आ सकता है। हम लोग आ चुके हैं फील्ड जैसा एरिया में। यहाँ का पूरा का पूरा एरिया खाली है और मुझे कुछ भी आइडिया नहीं है कि यहाँ से हम लोग कैसे निकल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो ब्लॉक है कुछ इस तरीके से सेट है कि यहाँ से बाहर जाने का रास्ता पता ही नहीं चल रहा है। लेकिन वेट, यहाँ पे एक छोटा सा रूम है, इसके अंदर चलते हैं। यहाँ पर चेस्ट है और चेस्ट के अंदर मुझे ब्रेड भी मिला है, तो मैंने ब्रेड ले लिया है और थोड़ा सा खा भी लिया है। इससे क्या होगा, हमारा जो हार्ट है वो कभी कम नहीं होगा। दूसरे चेस्ट में बकेट है तो मैं बकेट ले लेता हूँ, क्या पता मुझे बकेट का काम आ जाए। तो मैंने बकेट ले लिया है और हमारा फ्रेंड मिनियन यहाँ पे लेडर लगा रहा है जिसकी मदद से हम लोग सीधा ऊपर जाने वाले हैं। तो चलो फटाफट चलते हैं। लेकिन हमने बोल दिया उसे सबसे पहले गेट को क्लोज़ करने के लिए, ब्लॉक से पूरी तरीके से क्लोज़ कर दिया है ताकि स्किबिडी टॉयलेट यहाँ ना आ सके। और हमें ऊपर जैसे आसमान दिखाई देता है, इसका मतलब हम लोग विलेज में स्पॉन होने वाले हैं और हम लोग आ चुके हैं विलेज में। उसे आने देते हैं। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, जिस ब्लॉक से हम लोग आए थे उसे उसे हम लोग लावा से भर देंगे ताकि कोई भी नीचे से ऊपर ना आ सके, खासकर वो स्किबिडी टॉयलेट। तो लावा ढूंढना पड़ेगा। ये रहा लावा बकेट, तो मैंने लावा बकेट ले लिया है। अब उसके अंदर हम लोग अच्छी तरीके से प्लेस कर देंगे ताकि कोई भी इसके अंदर से ना आ सके। मैं फटाफट से लावा दे देता हूँ, तो मैंने लावा दे दिया है। अब हम लोग यहाँ से कुछ लेकर चलेंगे क्योंकि हो सकता है कि आगे मुझे और भी स्किबिडी टॉयलेट देखने को मिले, इसलिए मुझे कुछ ऐसा चीज़ लेना होगा इस विलेज से जिससे कि हम लोग उससे फाइट कर सकते हैं। ऑल राइट गाइस, इसके अंदर कुछ है, देखते हैं विंडो से। ऑल राइट, यह एक शॉप जैसा लग रहा है, तो चलो फटाफट चलते हैं। इसके अंदर मुझे स्वॉर्ड ज़रूर मिलेगा और हम लोग स्वॉर्ड खरीद सकते हैं। इसकी मदद से हम लोग क्या करेंगे, किसी से भी फाइट कर सकते हैं। यहाँ पर शॉप ओनर पहले से ही खड़ा हुआ है। ऑल राइट गाइस, मैं इससे मांगता हूँ कुछ। ऑल राइट, मैंने इसे म्यूजिक का सामान दिया है, साथ में खाने का सामान वगैरह सब कुछ मैं इसे दे देता हूँ। I hope वो मुझे स्वॉर्ड दे दे और साथ में एक बार फिर से जिंदा होने वाला वो मुझे दे दे, मैं उसका नाम भूल गया हूँ। ऑल राइट गाइस, देखते हैं क्या ये मुझे देता या फिर नहीं।
ये क्या, ये तो कुछ दे रहा है, ये पता नहीं क्या है, एक बार पहन के देखता हूँ मैं कैसा लगता हूँ। ये आयरन का शर्ट है और पता नहीं ये कैसा शर्ट है जो कि नीचे पहना जाता है। इसमें मैं कितना ज़्यादा घटिया लगता हूँ। यह मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। मुझे चाहिए स्वॉर्ड, सबसे ज़रूरी है स्वॉर्ड, क्योंकि स्वॉर्ड के बिना हम लोग नहीं रह सकते हैं। एसकेबी टॉयलेट हमें कभी भी मार सकता है। मैंने विलेज को गुस्से में हिट किया और ये क्या करने वाला है, किसी को बुला रहा है क्या? मुझे तो ऐसा ही लगता है। वेट करते हैं, यहाँ पे गोलम आ गया। इसका बॉडीगार्ड है क्या या फिर इसका फैमिली वाला है? भागना पड़ेगा, फटाफट से निकलते हैं जितना जल्दी हो सके। मुझे इससे दूर निकल जाना है क्योंकि गोलम बहुत ही ज़्यादा डेंजरस होता है और मेरे हाथ में ना ही एक्स है और ना ही स्वॉर्ड है, तो मारेंगे कैसे? हाथ से मारना मुझे नहीं लगता मैं मार पाऊंगा, इसीलिए हम लोग डर की वजह से ऊपर आ चुके हैं और गोलम नीचे खड़ा है, हम लोग नीचे बिल्कुल भी नहीं जा सकते हैं। लेकिन वेट, यहाँ पे आ चुका है स्किबिडी टॉयलेट, अब मज़ा आएगा। गोलम स्किबिडी टॉयलेट आपस में फाइट करेगा और यही मौका है हमारे पास रॉबरी करने के लिए। तो चलो इसके शॉप के अंदर चलते हैं और स्वॉर्ड वगैरह चुरा लेते हैं, क्योंकि वो तो हमें देख नहीं रहा है और स्वॉर्ड हमें आगे ज़रूर काम आएगा। और जो भी स्किबिडी टॉयलेट हम पे वार करेगा उस पर हम लोग एक ही वार में काम तमाम कर सकते हैं। वो दोनों फाइट करने में बिजी है, हम लोग यहाँ से निकलते हैं। ये क्या, गोलम और विलेजर मारा जा चुका है, लेकिन स्किबिडी टॉयलेट अभी तक बचा हुआ है। तो फटाफट से भागते हैं, हमारे पास टाइम बहुत ही ज़्यादा कम है। इस विलेज से भी मुझे निकलना पड़ेगा। भागते भागते मैं एक ब्रिज के पास आ चुका हूँ और मेरे दिमाग में एक खुराफाती सा आइडिया आया है। ये किला तो राजा जैसा लग रहा है, चलो कोई दिक्कत नहीं है, फटाफट जंप करके इस तरफ चलते हैं। यहाँ पर टीएनटी से ट्रैप लगाया जाएगा। जैसे ही स्किबिडी टॉयलेट यहाँ आता है वैसे वह ब्लास्ट हो जाएगा। तो देखते हैं क्या सीन होता है। और रेड स्टोन वगैरह लग चुका है और जैसे यहाँ पे आएगा वो स्किबिडी टॉयलेट, रेड स्टोन उसे डिटेक्ट कर लेगा और टीएनटी अपने आप पे एक्टिवेट हो जाएगा। वहाँ पर पहले से ही सारे चीज़ को अच्छी तरीके से प्लेस कर दिया गया। वेट करते हैं कुछ सेकेंड तक, स्किबिडी टॉयलेट आ रहा है, टीएनटी एक्टिवेट हो चुका है। अब देखते हैं ये ब्लास्ट होगा, हो जा ब्लास्ट, ब्लास्ट हो चुका है और दोबारा ब्लास्ट होकर स्किबिडी टॉयलेट वाटर के अंदर गिर गया। I hope वो मर गया होगा, मुझे तो कुछ भी आइडिया नहीं है, लेकिन हमें छुपना पड़ेगा। ये पता नहीं कौन सी जगह है, मुझे तो इसके बारे में कुछ भी नहीं पता है, तो हमें यहीं पर छुपना पड़ेगा। स्किबिडी टॉयलेट आता ही होगा अगर वो जिंदा होगा तो। ओके गाइस, ये जिंदा है, स्किबिडी टॉयलेट अभी तक जिंदा है और उसने हम पर अटैक कर दिया है। उसे पता चल गया हम लोग यहाँ छुपे हैं। अब मुझे यहाँ से भी जाना पड़ेगा क्योंकि स्किबिडी टॉयलेट को पता चलने का मतलब है कि हमारी जान को खतरा है, इसलिए हम लोग को यहाँ से निकलना पड़ेगा। तो फटाफट चलते हैं। वो जो है स्किबिडी टॉयलेट अभी तक हमारे पीछे पड़ा हुआ है, इसलिए जितना जल्दी हो सके मुझे यहाँ से जाना चाहिए। और यहाँ पर मुझे बहुत सारे घर दिखाई देता है, यहाँ पर कोई भी नहीं होता है, तो मेरे दिमाग में एक खतरनाक सा प्लान होता है, क्यों ना हम लोग यहाँ पे आराम कर ले, क्योंकि हम लोग बिना आराम किए हुए आगे बिल्कुल भी नहीं बढ़ सकते। मैं बहुत ही ज़्यादा थक चुका हूँ, इसीलिए आज रात मैं यहीं आराम करूँगा। मैं मिनियन वगैरह सबको बोल देता हूँ कि आज रात हम लोग यहीं आराम करेंगे और जैसे ही सुबह होगा हम लोग यहाँ से चले जाएंगे और हमें कोई भी दिक्कत होगा ही नहीं और हम लोग फ्रेश मूड में एस्केबली टॉयलेट से फाइट कर सकते हैं, उससे वॉर कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। तो चलो फटाफट से अपने रूम में चलते हैं और यहाँ पे मैंने केक रख दिया है और मैंने आधा केक भी खा लिया है। अब हम लोग फटाफट से सो जाते हैं। अब जो भी होगा कल सुबह में देखा जाएगा। तब तक आप लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो, घंटे को ऑल पे सेट कर लो। और यहाँ पे कुछ घंटे बाद जैसे मेरी नींद खुलती है, नाइट का समय होता है, लेकिन यहाँ का हाउस पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय हो गया होता है। मुझे पता चल गया यहाँ पर एस्केबरी टॉयलेट आ चुका है। वो अपने अंदर से फायर बॉल निकाल रहा है और वो मुझ पर अटैक कर रहा है। इसीलिए मुझे जितना जल्दी हो सके यहाँ से निकल जाना चाहिए, क्योंकि ये हमारा पीछा छोड़ने के लिए तैयार ही नहीं है। ये एस्केबरी टॉयलेट कुछ ज़्यादा ही डेंजरस है। चलो कोई दिक्कत नहीं है, हम यहाँ से भाग चलते हैं, कुछ लेना देना है ही नहीं, फटाफट चलते हैं। मुझे सुरक्षित जगह ढूंढना पड़ेगा, तभी हम लोग खुद को बचा पाएंगे, नहीं तो ऐसे बचाना मुझे नहीं लगता मैं खुद को बचा पाऊंगा, क्योंकि जहां भी मैं जाता हूं ये एस्केबरी टॉयलेट हमारे पास आ जाता है। वैसे डरने वाली ज़्यादा बात नहीं है, हमारे पास एक खतरनाक सा स्वॉर्ड है और स्वॉर्ड की मदद से हम लोग उसके एस्केबरी टॉयलेट को मार सकते हैं। यहाँ पे एक विलेजर है, यहाँ से बाहर निकलने का रास्ता हमने जैसे ही से पूछा, ये मुझे यहाँ से बाहर निकालने के लिए तैयार हो गया है। अब मुझे इस विलेजर के पीछे पीछे जाना है, जहाँ जहाँ ये विलेजर जाएगा हम लोग इसके पीछे पीछे जाएंगे। तो देखते हैं क्या सीन होता है, क्या ये मुझे सुरक्षित जगह पे लेके जाएगा या फिर नहीं, मुझे तो कुछ भी आइडिया नहीं है। फिलहाल के लिए हमें इसके पीछे पीछे जाना है और नीचे एस्केबरी टॉयलेट यहाँ पर भी तबाही मचाना शुरू कर दिया है, इसीलिए हम लोग यहाँ भी नहीं रुक सकते। जैसे जैसे ये विलेजर जा रहा है वैसे वैसे हमें भी जंप करना है, ताकि हम लोग जितना जल्दी हो सके इस विलेज से बाहर जा सके और किसी सुरक्षित जगह पर पहुँच सके। तो फटाफट चलते हैं। I hope हम लोग यहाँ से निकल सकते हैं। ऑल राइट गाइस, यहाँ पर भी मुझे कुछ नहीं दिख रहा है। ये मुझे बेसमेंट में जाने के लिए बोल रहा है, तो रास्ता मुझे दिखाना पड़ेगा उसे। तो देखते हैं कहाँ इसके पीछे रास्ता है क्या। तो चलो फटाफट चलते हैं बेसमेंट में। ऑल राइट गाइस, यहाँ पे बेसमेंट तैयार है, तो चलो फटाफट चलते हैं इसके अंदर। ऑल राइट गाइस, हम लोग आ चुके हैं और जैसे हम लोग यहाँ आते हैं तो हमारे सामने माइन कार्ट का ट्रैक होता है, यहाँ पर चेस्ट होता है जिसके अंदर बहुत सारा माइन कार्ट है। तो मैंने इन दोनों को भी बता दिया है, जैसे हम लोग आगे जाएंगे ना तो ये भी हमारे पीछे पीछे आएगा, तो काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा। तो माइन कार्ट फटाफट से यहाँ पे रख देते हैं और जर्नी शुरू करते हैं। वो दोनों भी हमारे पीछे पीछे आएगा और जितना जल्दी हो सके हमें यहाँ से निकल जाना है, नहीं तो एस्केबरी टॉयलेट हमारे पीछे आएगा। लेकिन मैं गलती से नीचे गिर गया और जैसे मेरी आँख खुलती है मैं खुद को बहुत ही ज़्यादा नीचे पाता हूँ, लेकिन हमें जाना है ऊपर। मेरा दोनों फ्रेंड सटीक लैंड किया है। यहाँ पे फटाफट स्लाइम लगा देते हैं, ऊपर वाला जैसे जंप करेगा उसका हार्ट बिल्कुल भी कम नहीं होगा। और ये लेडर की मदद से ये लेडर लगाएगा और उसकी मदद से हम भी ऊपर चले जाएंगे, क्योंकि हम लोग ज़्यादा देर तक यहाँ नहीं रह सकते। चल भाई जल्दी से लेडर लगा ले। तो ये फटाफट से अपना काम कर रहा है, हम लोग फटाफट से ऊपर चलते हैं। अब हमें किसी भी तरीके से इस टनल से बाहर कैसे जाए ये सोचना है, क्योंकि हमारे पास टाइम बहुत ही ज़्यादा कम है।
और हमारे पास खाना भी बिल्कुल भी नहीं है। और यहाँ पे स्किबिडी टॉयलेट आ गया, इसने हमारे टीम के एक मेंबर को मार दिया है। हम लोग फटाफट से यहाँ से निकल चलते हैं, फटाफट से कोई रास्ता ढूंढ लेते हैं जहाँ से हम लोग निकल पाए। ऑलराइट गाइस, सामने रास्ता होगा तो फटाफट चलते हैं। तब तक आप लोग लाइक कर देना। हम लोग यहाँ तो आ चुके हैं लेकिन रास्ता है ही नहीं। अब मेरे पास सिर्फ एक ही रास्ता है कि हम लोग स्किबिडी टॉयलेट से इस स्वॉर्ड की मदद से फाइट करने वाले हैं और देखने वाले हैं क्या सीन होता है, क्योंकि ये स्किबिडी टॉयलेट है इसका हमारे पीछे आ चुका है, यानी हमारे पास आ चुका है। अगर हम लोग इससे फाइट नहीं भी करेंगे तो भी ये मुझे मार देगा, इसीलिए बेहतर इसी में है कि हम लोग इससे फाइट कर लेते हैं। ऑलराइट गाइस, इसका हार्ट कम हो रहा है, इसका मतलब इस स्वॉर्ड से हम लोग मार सकते थे। अगर मुझे पहले पता होता तो मैं इसे पहले ही मार चुका होता। तो फाइनली मैंने इसे मार दिया है। वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट में बता दो, वीडियो को लाइक कर लो और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। सब्सक्राइब करने के बाद घंटे को ऑल पे सेट जरूर कर देना।